तो दोस्तों, इस वीडियो में आपसे मैं MA Economics Course के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि आखिर MA Economics का जो कोर्स है वो आखिर होता क्या है। तो आपका स्वागत है दोस्तों मेरे इस चैनल में। तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें क्योंकि आपको इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी जानकारी आपको प्राप्त हो जाएगी। और आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और भी काफ़ी सारे कोर्सेस के बारे में भी वीडियोस मिल जाएंगी। आप इस वीडियो के ख़त्म होने के बाद उन वीडियोस को भी ज़रूर देखिएगा। तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो अगर आपसे मैं MA Economics Course के बारे में आपसे मैं डिस्कस करूं तो एमए का मतलब होता है Master of arts और MA Economics का जो कोर्स है, यह कोर्स एक पोस्ट Graduation लेवल की डिग्री का कोर्स होता है। तो यह कोर्स दो वर्ष का कोर्स होता है जिसमें कुल चार सेमेस्टर होते हैं। MA Economics का कोर्स इकोनॉमिक्स के एडवांस लेवल का कोर्स होता है। इसमें आप economic theory, policy analysis, statistics और रिसर्च मेथड्स की डेप्थ में आप नॉलेज गेन करते हो। इसमें आपको macro economics, micro economics, international economics, econometrics etcetera चीज़ों के ऊपर आपको स्टडी करवाया जाता है। तो इस कोर्स के माध्यम से स्टूडेंट्स को इकोनॉमिक थ्योरीज को एनालाइज करना, इकोनॉमिक डेटा को इंटरप्रेट करना और पॉलिसी रिकमेंडेशंस देना भी आपको सिखाया जाता है। आपको रिसर्च प्रोजेक्ट्स भी करवाए जाते हैं जिससे आपकी एनालिटिकल स्किल्स और रिसर्च एबिलिटीज काफ़ी अच्छे से डेवलप भी हो जाती है। तो इस कोर्स के माध्यम से आपको एडवांस्ड मैथमेटिकल और स्टैटिस्टिकल टेक्निक्स भी आपको यूज करनी आपको सिखाई जाती है, जो कि इकोनॉमिक एनालिसिस में काफ़ी ज़्यादा अच्छा और इम्पोर्टेंट रोल प्ले करती है। तो MA Economics का कोर्स पूरा करने के बाद आपको इकोनॉमिक रिसर्च, पॉलिसी एनालिसिस जहाँ टीचिंग के करियर में भी आपको अपॉर्चुनिटीज़ मिल सकती है। और अगर आप इकोनॉमिक्स की फील्ड में और ज़्यादा एडवांस में पढ़ना चाहते हो तब तो आपको MA Economics का जो कोर्स है, यह कोर्स आपको जरूर करना चाहिए। अभी आपसे मैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि यानी आप इस कोर्स में आखिर किस प्रकार से एडमिशन ले सकते हो। तो इस कोर्स में आपको एडमिशन लेने के लिए दोस्तों आपको जो बैचलर की जो डिग्री है उसे आपको पास करनी पड़ेगी। आपको जो बैचलर की जो डिग्री है उसे आपको फिफ्टी परसेंटेज मार्क्स से ज़्यादा आपको पास करनी पड़ेगी, तो तभी आप इस कोर्स के लिए एलिजिबल हो पाओगे। और साथ में दोस्तों मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि काफ़ी सारी यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस उन्हें प्रेफर करते हैं जिन स्टूडेंट्स ने जो बैचलर की जो डिग्री होती है वो इकोनॉमिक्स से पास की होती है। और साथ में दोस्तों मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि काफ़ी सारी यूनिवर्सिटीज़ का और कॉलेजेस का जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है इस कोर्स के रिगार्डिंग वो डिफरेंट भी हो सकता है। अभी आपसे मैं जॉब प्रोफाइल्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूँ कि जिन्हें अगर आप इस कोर्स को पूरा कर लेते हो आपको किस प्रकार की जॉब मिल सकती है। तो दोस्तों आप रिसर्च एनालिस्ट बन सकते हो, आप डेटा एनालिस्ट बन सकते हो, आप इकोनॉमिस्ट बन सकते हो, आप टीचर बन सकते हो, आप फाइनेंशियल एनालिस्ट बन सकते हो, आप पॉलिसी एनालिस्ट भी आप बन सकते हो, आप रिसर्चर बन सकते हो। इसके अलावा दोस्तों आप जो बैंकिंग और फाइनेंस की जो जॉब है उसे भी आप हासिल कर सकते हो।
तो जैसा आपकी पर्सनल स्किल और नॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कौन से सेक्टर में आपको जॉब मिल सकती है। अभी आपसे मैं सिलेबस के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूँ कि जिन्हें आप इस कोर्स में आखिर किस प्रकार के जो सब्जेक्ट्स होते हैं वो आप स्टडी करते हो। तो इस कोर्स में आप micro economics theory, theory of pricing and distribution, public economics, development economics etcetera जो टॉपिक्स और जो सब्जेक्ट्स होते हैं वो आप इस कोर्स के माध्यम से दोस्तों आप स्टडी करते हो। और भी इस कोर्स में कई सारे सब्जेक्ट्स होते हैं जो आपको इस कोर्स के दौरान आपको करवाए जाते हैं। और साथ में दोस्तों मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि काफ़ी सारी यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस के सिलेबस के हिसाब से जय जो सब्जेक्ट हैं वो डिफरेंट भी हो सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में आपसे मैंने MA Economics Course के बारे में आपसे मैंने इस वीडियो में डिस्कस किया है। मुझे लगता है कि आपको इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी जानकारी आपको प्राप्त हुई होगी। अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई डाउट है तो दोस्तों आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो, नहीं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और भी काफ़ी सारे कोर्सेज के बारे में भी वीडियोस मिल जाएंगी, आप उन्हें भी एक बार जाकर जरूर देख सकते हो। तो अंत में दोस्तों अभी आपको यह वीडियो कैसी लगी? अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।